China conducted military drills in waters and airspace around Taiwan.
Beijing is preparing its biggest show of force around Taiwan in decades.
For the first time ever, missiles were fired over Taiwan.
Taiwan ने दावा किया है कि पेलोसी के जाने के बाद चीन ने उसके डिफेंस जोन में अपने 27 लड़ाकू विमान भेजे हैं।
I worry that China may really launch a war against Taiwan.
China ने ताइवान को हर तरफ से घेर कर हवा और समुद्र में अपनी मिलिट्री पावर का अब तक का सबसे बड़ा प्रदर्शन किया है। चाइना ने ताइवान फेसिंग बीचेस पर टैंक्स उतार दिए हैं और यूएस को भी साफ चेता दिया है कि वो आग से ना खेले। लेकिन speaker of the US House of Representatives Nancy Pelosi की ताइवान विजिट से यूएस ने यह संदेश दिया है कि वो ताइवान के साथ खड़ा है। वहीं ताइवान खुद को बचाने के लिए वॉर की तैयारियों में जुट गया है। तो आखिर ये सारा मामला है क्या? क्या रशिया यूक्रेन वॉर के बाद अब China Taiwan वॉर होने वाला है? इस वीडियो में हम China Taiwan conflict को आसान तरीके से समझेंगे और इन सारे क्वेश्चंस का आंसर ढूंढेंगे। तो वीडियो एंड तक जरूर देखिए और अगर आपको ये वीडियो नॉलेजेबल लगती है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से कि China Taiwan को लेकर इतना डेस्परेट क्यों है। चाइनीज डेस्परेशन मेनली दो रीजन से है, China Taiwan की हिस्ट्री और ताइवान की ज्योग्राफिकल पोजीशन। हिस्ट्री की बात हम थोड़ी देर में करेंगे, पहले ये समझते हैं कि ताइवान ज्योग्राफिकली इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। ताइवान एक छोटा सा आइलैंड है जो चाइना के साउथ ईस्ट कोस्ट से करीब 160 किलोमीटर की दूरी पर है। ताइवान फर्स्ट आइलैंड चेन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है क्योंकि ताइवान इस फर्स्ट आइलैंड चेन के मिड पॉइंट पर लोकेटेड है। बेसिकली ये first island chain West Pacific में किसी भी प्रकार के चाइनीज इंट्रूजन से लड़ने के लिए यूनाइटेड स्टेट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट आइलैंड चेन में US friendly countries Japan, South Korea, Taiwan, Philippines, Indonesia, Brunei, Malaysia, Singapore और वियतनाम शामिल हैं। चाइना लंबे टाइम से इस फर्स्ट आइलैंड चेन को तोड़ना चाहता है और अगर China Taiwan पर कब्जा कर लेता है तो वेस्ट पैसिफिक में उसकी पावर्स बढ़ जाएंगी और वो गुआम और हवाई में लोकेटेड यूएस मिलिट्री बेसिस को भी थ्रेटन कर सकता है। और इसी वजह से ताइवान सिर्फ चाइना के लिए ही नहीं बल्कि यूएस के लिए भी ज्योग्राफिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पर, China Taiwan conflict की हिस्ट्री क्या है? सेवनटीन सेंचुरी में पहली बार ताइवान चाइना के कंट्रोल में आया जब चिंग डायनेस्टी ने ताइवान पर रूल किया। उसके बाद 1895 में जापान से पहला साइनो चाइनीज वॉर हारने पर ताइवान का कंट्रोल जापान के पास चला गया और करीब 50 सालों तक ताइवान जापान के कंट्रोल में ही रहा। 1945 में जब जापान सेकेंड वर्ल्ड वॉर हार गया तो फिर एक बार ताइवान चाइना के कंट्रोल में चला गया। उस समय कुओमिंतांग पार्टी की nationalist government Republic of China यानी आरओसी के बैनर तले चाइना पर रूल कर रही थी। लेकिन ताइवान पर कंट्रोल गेन करने के कुछ ही टाइम बाद मेनलैंड चाइना में चियांग काई शेक की लीडरशिप में कुओमिंतांग पार्टी और माओ जेडोंग की लीडरशिप में चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के बीच सिविल वॉर शुरू हो गया, जिसमें माओ की कम्युनिस्ट पार्टी जीत गई और चियांग काई शेक की हारी हुई कोमिंतांग पार्टी करीब 20 लाख लोगों के साथ चाइना छोड़कर ताइवान भाग गई। और अब आरओसी यानी रिपब्लिक ऑफ चाइना की सरकार नैनजिंग से ताइपे शिफ्ट हो गई और इसीलिए आज भी ताइवान का ऑफिशियल नाम रिपब्लिक ऑफ चाइना है। वहीं दूसरी ओर कम्युनिस्ट पार्टी ने बीजिंग में पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना यानी पीआरसी की स्थापना की और दोनों ने ही खुद को पूरी चाइनीज टेरिटरी की एकमात्र सरकार घोषित कर दिया। ताइपे में चियांग काई शेक ने मेनलैंड चाइना पर फिर एक दिन वापस कब्जा करने का सपना देखा। वहीं बीजिंग में माओ ने ताइवान को एक नए यूनाइटेड चाइना का आखिरी हिस्सा बताया और यहीं से ये पूरा चाइना ताइवान कॉन्फ्लिक्ट खड़ा हो गया। चाइना इसी हिस्ट्री की ओर इशारा करते हुए ये क्लेम करता है कि ताइवान ओरिजिनली चाइना का ही एक प्रोविंस था, लेकिन ताइवान भी इसी हिस्ट्री को पॉइंट आउट करके ये कहता है कि ताइवान ना तो 1911 में रेवोल्यूशन के बाद उभरे मॉडर्न चाइना का हिस्सा था और ना ही 1949 में माओ के पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना का। इसके अलावा बीजिंग ये दावा करता है कि ताइवान 1992 कंसेंसस से बंधा हुआ है। 1992 कंसेंसस चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी और उस समय ताइवान को रूल कर रही कुओमिंतांग पार्टी के बीच हुआ एक वर्बल एग्रीमेंट था। हालांकि दोनों पार्टीज असल में कभी कंसेंसस यानी सहमति पर पहुंचे ही नहीं। इस एग्रीमेंट का पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना यानी मेनलैंड चाइना और रिपब्लिक ऑफ चाइना यानी ताइवान ने अलग-अलग मतलब निकाला। पीआरसी के लिए इस एग्रीमेंट का मतलब था कि ताइवान स्ट्रेट के दोनों साइड वन चाइना को बिलोंग करते हैं और वो इन दोनों साइड के रीयूनिफिकेशन पर मिलकर काम करेंगे। वहीं कुओमिंतांग पार्टी ने इस एग्रीमेंट में वन चाइना का मतलब निकाला रिपब्लिक ऑफ चाइना यानी ताइवान। मतलब कुओमिंतांग के हिसाब से इस एग्रीमेंट का इंटरप्रिटेशन ये था कि स्ट्रेट के दोनों साइड ताइवान को बिलोंग करते हैं। हालांकि पिछले काफी सालों से ताइवान ने तो मेनलैंड चाइना पर अपने दावे कम कर दिए हैं और अब ताइवान एक डेमोक्रेसी है जिसका अपना कॉन्स्टिट्यूशन, सरकार, करेंसी और मिलिट्री है। लेकिन ताइवान को दुनिया के ज्यादातर देशों ने मान्यता नहीं दी है। फिलहाल सिर्फ 15 देशों के ताइवान से डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं। इनफैक्ट यूएस और इंडिया के भी ताइवान से डिप्लोमेटिक टाइज नहीं हैं। पिछले कुछ सालों की बात करें तो 2016 में हुए ताइवान इलेक्शंस में कुओमिंतांग की सबसे बड़ी rival party Democratic Progressive Party जीत कर आई और काई इंगवेन को प्रेसिडेंट चुना गया, जो कि फिलहाल भी ताइवान के प्रेसिडेंट हैं और उन्होंने 1992 कंसेंसस को एक्सेप्ट करने से साफ मना कर दिया और इसीलिए 2016 से ही चाइना ताइवान कॉन्फ्लिक्ट उबाल पर है। तो ये है चाइना ताइवान कॉन्फ्लिक्ट की हिस्ट्री।
अब आते हैं तीसरे क्वेश्चन पर। अगर चाइना अटैक करता है तो ताइवान अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट करेगा? अगर चाइना और ताइवान की फायर पावर को कंपेयर करें तो ताइवान के पास चाइना के अगेंस्ट कोई मौका नहीं है। आप देख सकते हैं कि ताइवान की तुलना में चाइना हर मेट्रिक पर बहुत आगे है, लेकिन अगर चाइना अटैक करता है तो ताइवान एक स्ट्रैटेजी यूज कर सकता है और वो है the porcupine doctrine. Porcupine doctrine 2008 में यूएस नेवल वॉर कॉलेज के research professor William S Murray ने प्रपोज की थी। ये एक एसिमेट्रिक वॉरफेयर स्ट्रैटेजी है जो दुश्मन की स्ट्रेंथ्स के अगेंस्ट लड़ने की बजाय उसकी कमजोरियों का फायदा उठाने के लिए एक वीक स्टेट के डिफेंस को मजबूत करने पर फोकस करती है। पॉर्क्यूपाइन डॉक्ट्रिन के हिसाब से ताइवान को ऐसे डिफेंसेस बनाने होंगे जिससे ये इंश्योर हो कि ताइवान पर अटैक किया जा सकता हो, उसे डैमेज भी किया जा सकता हो, लेकिन अनएक्सेप्टेबल कॉस्ट और रिस्क के बिना उसे हराना नामुमकिन हो जाए, जिससे चाइना जैसी कंट्री ताइवान पर अटैक करने से पहले कई बार सोचने पर मजबूर हो जाएगी, क्योंकि हाई कॉस्ट और रिस्क मतलब चाइना की इकोनॉमी पर सीधा असर, जो एटलीस्ट प्रेजेंट टाइम में चाइना अफोर्ड नहीं कर सकता। इसके अलावा अगर डायरेक्ट मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट होता है तो ताइवान चाइनीज अटैक को स्लो करने की कोशिश कर सकता है, चाइनीज फोर्सेस को अपने शोर पर लैंड करने से रोक सकता है और आउटसाइड हेल्प का इंतजार करते हुए गोरिल्ला स्ट्राइक्स कर सकता है, और ये आउटसाइड हेल्प यूनाइटेड स्टेट से आ सकती है। अब आते हैं चौथे क्वेश्चन पर, इस कॉन्फ्लिक्ट में यूएस का क्या रोल है? जब चाइना में सिविल वॉर चल रहा था तब यूएस ने कोमिंतांग पार्टी को सपोर्ट किया और कम्युनिस्ट पार्टी को सोवियत यूनियन का सपोर्ट था। जब कोमिंतांग पार्टी हार कर ताइवान भाग गई, उसके बाद भी यूएस ने अपना सपोर्ट बरकरार रखा और ताइवान को इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए असिस्टेंस भी दी। और उस टाइम तक United States People's Republic of China यानी पीआरसी को रिकॉग्नाइज नहीं करता था। लेकिन 1960s में बीजिंग और मॉस्को के बीच डिप्लोमेटिक कॉन्फ्लिक्ट हो गया, जिसे साइनो सोवियत स्प्लिट भी कहा जाता है, और तब से सोवियत यूनियन को काउंटर बैलेंस करने के लिए यूएस और पीआरसी के रिलेशंस इंप्रूव होने लगे। और 1 जनवरी 1979 को यूएस ने पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस एस्टेब्लिश कर लिए और बीजिंग की वन चाइना पॉलिसी को स्वीकारते हुए पीआरसी को ही चाइना की सोल गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज भी किया। इसके अलावा यूएस ने यह भी एक्नॉलेज किया कि ताइवान चाइना का ही हिस्सा है, लेकिन यूएस ने चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के ताइवान के ऊपर सॉवरेनिटी क्लेम को कभी एक्सेप्ट नहीं किया। लेकिन इसके साथ साथ ही ताइवान रिलेशंस एक्ट के अकॉर्डिंग यूएस ने ताइवान के साथ काफी क्लोज अनऑफिशियल टाइज भी मेंटेन किए और अमेरिकन इंस्टीट्यूट इन ताइवान, जो कि ताइवान में यूएस की डिफैक्टो एम्बेसी मानी जाती है, उसके थ्रू कमर्शियल, कल्चरल और दूसरे एक्सचेंजेस भी जारी रखे। यूएस ताइवान को सेल्फ डिफेंस के लिए वेपन्स भी सप्लाई करता रहा है। असल में चाइना ताइवान मुद्दे पर यूएस ने हमेशा स्ट्रैटेजिक एम्बिगिटी पॉलिसी को फॉलो किया है। मतलब यूएस अपने स्टैंड को लेकर कभी क्लियरली बाहर नहीं आता। वो ताइवान को वेपन्स बेचता है, लेकिन कभी भी खुले तौर पर यह नहीं बोलता कि चाइनीज अटैक के केस में वो ताइवान के सपोर्ट में अपनी मिलिट्री भेजेगा। वहीं दूसरी ओर चाइना ताइवान पर अटैक ना करे, इसके लिए यूएस ने कॉन्फ्लिक्ट के केस में मिलिट्री रिस्पॉन्स का भी रास्ता खुला रखा है। और इस पॉलिसी का एम है चाइना ताइवान के बीच कोई भी पॉसिबल वॉर रोकना और जैसा स्टेटस अभी है वैसा ही मेंटेन करना, जिसने अभी तक तो काम करा है। लेकिन जो बाइडन के प्रेसिडेंट बनने के बाद अब यूएस का स्टैंड काफी कम कंफ्यूजिंग हो गया है, क्योंकि जब से बाइडन की सरकार आई है तब से उन्होंने कम से कम तीन बार ये बिल्कुल क्लियरली बोला है कि अगर चाइना ताइवान पर अटैक करता है तो ताइवान को बचाने के लिए यूएस मिलिट्री रिस्पॉन्स करेगा। अब बात करते हैं पांचवें क्वेश्चन की, इंडिया का इस इशू पर क्या स्टैंड है? इंडिया ने 1949 से वन चाइना पॉलिसी को एक्नॉलेज किया है और इंडिया भी पीआरसी को ही पूरे चाइना की सोल गवर्नमेंट मानता है। ताइवान के साथ इंडिया सिर्फ कमर्शियल और कल्चरल टाइज मेंटेन करता है, लेकिन इंडिया ने 2008 से अपने ऑफिशियल डिक्लेरेशंस और स्टेटमेंट्स में वन चाइना पॉलिसी को मेंशन करना बंद कर दिया। इंडिया ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि चाइना अरुणाचल प्रदेश को भी चाइनीज टेरिटरी का एक हिस्सा बताने लगा था। चाइना ने कई ऐसे मैप्स पब्लिश किए थे जिनमें अरुणाचल के शहर के नाम बदलकर मैंडरीन में लिखे गए थे। इसके अलावा चाइना ने जम्मू कश्मीर और अरुणाचल के रहने वाले इंडियन सिटीजन्स को स्टेपल्ड वीजाज इशू किए थे और आज भी इंडिया वन चाइना पॉलिसी को अपनी स्टेटमेंट्स में मेंशन नहीं करता है। अभी तक चाइना ताइवान कॉन्फ्लिक्ट पर इंडिया ने चुप्पी बरकरार रखी है, क्योंकि इंडिया चाइना के बीच बॉर्डर को लेकर चल रही बातचीत एक बहुत ही अहम मोड़ पर है और इंडिया इस समय चाइना के साथ कोई कंट्रोवर्सी नहीं चाहता। लेकिन साथ ही में इंडिया वन चाइना पॉलिसी पर अपना रुख अब साफ नहीं करना चाहता है। और फाइनली बात करते हैं आखिरी क्वेश्चन की, अगर चाइना अटैक करता है तो पूरी दुनिया पर इसका क्या असर होगा? ताइवान पर अगर मिलिट्री अटैक होता है तो यूक्रेन वॉर की तुलना में ग्लोबल ट्रेड पर कई गुना ज्यादा असर होगा, क्योंकि ताइवान की इकोनॉमी दुनिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दुनिया के ज्यादातर इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स, फोन से लेकर लैपटॉप्स, गेम कंसोल्स, वॉचेस, गाड़ियों और यहां तक कि मॉडर्न वेपन सिस्टम्स भी ताइवान में बनी चिप से चलते हैं। ताइवान सेमीकंडक्टर या चिप मार्केट का इतना बड़ा प्लेयर है कि केवल एक Taiwanese company Taiwan semiconductor manufacturing company यानी टीएसएमसी के पास चिप मार्केट का 50% से ज्यादा वर्ल्ड मार्केट शेयर है। इसलिए अगर चाइना ताइवान पर अटैक करता है तो पूरी दुनिया को इन चिप्स की कमी का सामना करना पड़ेगा, जिसकी वजह से कई बेसिक चीजों के भी दाम बढ़ जाएंगे और रिसेशन की अटकलों के बीच ये काफी डिजास्टर साबित होगा। तो ब्रीफ में ये है चाइना ताइवान कॉन्फ्लिक्ट की पूरी कहानी। तो आपको क्या लगता है आगे क्या होने वाला है? क्या चाइना ताइवान को इन्वेड करेगा? अपने व्यूज कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और अगर आपने इस वीडियो से कुछ सीखा तो प्लीज लाइक और शेयर करें और ऐसे ही और इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें।